माँ, अब वो चाहे किसी भी मुसीबत में क्यों ना हो, वो हर मुसीबत से लड़कर अपने बच्चों को बचा ही लेती है। और हाँ, कहते हैं कि माँ की परेशानी, उसका हर दर्द बेटे से ज़्यादा एक बेटी समझ सकती है। सुनने में कितना अच्छा लगता है ना, पर आज हम जिस केस के बारे में बात करने वाले हैं वो इन सारी बातों से बिल्कुल परे है, क्योंकि इस केस में एक बेटी अपनी माँ के साथ कुछ ऐसा करती है जो कि जानने वालों के रोंगटे खड़े कर दे।
Body of a 53-year-old woman was found inside a plastic bag in a Lalbagh area.
तो फिर क्या थी इस पूरी घटना के पीछे माँ और एक बेटी की कहानी, और क्यों एक बेटी ने अपनी माँ को उस अंजाम तक पहुंचाया था, जानेंगे हम सब कुछ विस्तार से आज की इस वीडियो में। तो फिर आओ हर बार की तरह मिल करके शुरू से शुरू करते हैं और जानते हैं देश दुनिया की डार्क रियलिटी। इस कहानी की शुरुआत होती है एक नवविवाहित जोड़े से, जो कि सन 2000 के आसपास उनका विवाह हुआ था, यानी कि वीना जैन का। पर दुख की बात यह थी कि शादी के अगले ही साल में वीना के हस्बैंड देह त्याग देते हैं। खैर, ऐसा होने से पहले ही वीना जैन को तब तक एक लड़की रिम्पल जैन हो चुकी थी, जिसकी उम्र महज एक से दो साल के बीच थी। और रिम्पल जैन के पिता के गुजर जाने के बाद मानो उनके ऊपर दुखों का पहाड़ सा टूट पड़ा हो, क्योंकि उनके परिवार वाले ये मानने लगे थे कि इसके पीछे की जिम्मेदार रिम्पल जैन यानी कि वो छोटी सी बच्ची ही है, जो कि पैदा होने के महज एक साल में अपने पिता को खा गई। पर देखा जाए तो ऐसा कुछ भी नहीं होता जो कि इस बात को भली भांति रिम्पल की मां समझती थी, और इसीलिए काफी दुख होने के बाद भी उसने दूसरी शादी नहीं की। लेकिन जब उसके भाई सुरेश को पता चला कि उसकी बहन को अब उसके ससुराल में दुखों के अलावा और कुछ भी नहीं मिलता, तो उन्हें वे अपने घर ले आते हैं। और ऐसे ही एक से दो साल और बीते, लेकिन कब तक बेचारे वीना अकेले ही अपनी बेटी का पालन पोषण करते। और इसीलिए उसके भाई ने एक बार वीना से कहा कि उसे दूसरी शादी कर लेनी चाहिए, जिससे कि उसे उसका हमसफर मिल जाएगा और रिम्पल को पिता का प्यार। लेकिन वीना नहीं मानी, क्योंकि अब वो अपनी बेटी के साथ ही आगे का जीवन बिताना चाहती थी। एक और वजह यह भी थी कि वो अब एचआईवी पॉजिटिव हो चुकी थी, लेकिन अब और ज़्यादा समय तक वो अपने भाई के ऊपर बोझ नहीं बनना चाहती थी। इसीलिए फिर समय रहते वो अपनी बेटी के साथ काला चौकी थाना इलाके पेरू कंपाउंडर के इब्राहिम बिल्डिंग में रहने चली गई। लेकिन समस्या यहाँ पर यह थी कि अब उम्र दराज बढ़ने के साथ साथ उनकी वो बीमारी भी बढ़ती चली गई, इसीलिए वो अब ज़्यादा काम काज भी नहीं कर पा रही थी। लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ करके उसे अपना और अपनी बेटी का तो पेट पालना ही था। पर जब ज़्यादा बीमार हो जाने की बात उसके भाई सुरेश को पता चली तो वो वीना को काम ना करने की सलाह देते हैं कि अब उसे काम नहीं करना चाहिए, क्योंकि अब से वीना के घर का सारा खर्च वो खुद उठाएंगे। हालांकि इस बात पर वीना ने इनकार भी किया कि वो उनके ऊपर और बोझ नहीं बनना चाहती है, पर उसके भाई सुरेश की काफी जिद करने के बाद वो मान गए और तब से हर महीने दस हजार रुपए बिना कहे उसका भाई अपनी बहन को घर खर्च के लिए देने लगा और ऐसे ही समय बीतने लगा। रिम्पल की परवरिश उसकी मां ने अकेले किया था। इतना ही नहीं, जो भी थोड़े बहुत उसका भाई घर खर्च के लिए देता था उसमें से ज्यादातर पैसे तो रिम्पल के ऊपर ही खर्च होते थे। अब चाहे उसकी इच्छा पूर्ति करने में हो या स्कूल की फीस या किताबें या फिर नए कपड़े खरीदने में हो, पर उसकी माँ ने शायद ही कभी खुद के लिए नए कपड़े खरीदे थे, क्योंकि वो अपनी भाभी के द्वारा दिए जाने वाले कपड़े पहनकर ही अपना गुजारा करती आ रही थी। लेकिन शायद ये बात रिम्पल कभी नहीं समझ पाई। इतना सब करने के बावजूद भी वो अपनी माँ को बोला करती कि वो उसकी जरूरतों को पूरा नहीं कर पा रही है और इन बातों पर आए दिन झगड़े भी हुआ करते। ऊपर से रिम्पल पढ़ाई में कुछ खास थी नहीं, जो कि जूनियर कॉलेज तक ही उसने पढ़ाई की। अब ना तो उसने ठीक से अपनी पढ़ाई पूरी की और ना ही उसने कोई ऐसा हुनर सीखा कि वो जिसके दम पर कुछ ढंग का काम कर पाती। इसका मतलब साफ था कि वो बड़ी हो जाने के बाद भी उसके मामा द्वारा दिए जाने वाले पैसों के ऊपर ही निर्भर थी और ऐसे ही माँ और बेटी दोनों जैसे तैसे करके गुजारा करते चले गए। और फिर आया 2023। 2023 जनवरी का महीना। शुरुआती महीनों से ही रिम्पल के स्वभाव में काफी बदलाव आ चुका था और वो अब अपने घर से तब ही निकला करती जब उसे बहुत ही जरूरी काम हुआ करता या मार्केट से कुछ सामान लाने को जाना पड़ता। और एक से दो वीक गुजर जाने पर आसपास के लोगों को एक बार भी रिम्पल की मां नहीं दिखाई पड़ी तो फिर जब भी रिम्पल घर से बाहर निकला करती तो उसके पड़ोसी उससे वीना के बारे में पूछती कि तुम्हारी माँ कहाँ है, जिस पर रिम्पल हर बार लोगों को अलग-अलग बातें बताती, जैसे कि वो तीर्थ यात्रा पर गई है, वो अपने पैरों की मालिश करवाने गई है या फिर दुनिया भर की इधर-उधर की बातें। और जब भी उसके मामा कॉल करके अपनी बहन वीना से बात करवाने को कहते तो रिम्पल बोलती कि माँ अभी सो रही है, घर पर नहीं है। और जब ऐसे ही काफी लंबे समय तक चलता रहा तब वे खुद उनके घर पे मिलने ही चले गए। यहाँ पर रिम्पल ने अपने मामा से बहुत ही अलग ही तरीके का व्यवहार किया, यानी कि मामा को उसने घर के अंदर घुसने ही नहीं दिया। दरवाजे पर आकर खड़ी हो गई और दरवाजा उसने उतना ही खोला जिससे कि उसका सर बाहर निकल सके और मामा से बात कर सके।
और मामा से कहती है कि माँ तो घर पर है ही नहीं, क्योंकि वो तो पैरों की मालिश करवाने के लिए गई हुई है। यानी कि जब जब भी उसके मामा उसके घर पे जाते तो वो दरवाजे पर से ही कुछ ऐसी ऐसी बातें बोलती जो कि मामा घर के दरवाजे पर से ही वापस लौट आया करते, जिससे कि उसके मामा को बहुत दुख होता था। वो उन्हें अंदर ही अंदर दुख देने के साथ साथ एक संदेह भी पैदा कर रहा था और जब उनसे रहा नहीं गया, तब उन्होंने अपने मन ही मन उन कड़ियों को जोड़ना शुरू किया कि रिम्पल एक तो काफ़ी लंबे समय से बातों को टालकर अपनी माँ से बात नहीं करवा रही है और ना ही घर जाने पे घर घुसने दे रही है। कहीं ऐसा तो नहीं कि उसकी माँ के लापता होने के पीछे रिम्पल का ही हाथ है। अब ये सवाल मन में आने के पीछे और भी कारण था, जैसे कि रिम्पल का अपनी ही माँ के साथ आए दिन लड़ाई झगड़ा करने के साथ हाथापाई पे उतर आना और रिम्पल का उसी के मकान के पास में ही काम करने वाले श्रीनिवास मलिक के साथ प्रेम संबंध चल रहा था और उसी का एक दोस्त था सैंडविच विक्रेता अमजद अली, उससे भी रिम्पल की काफ़ी अच्छी खासी दोस्ती हो चुकी थी। हालाँकि इस बात को लेकर उसकी माँ और मामा ने काफ़ी विरोध भी किया था। खैर, जब उसके मामा सुरेश को इन सारी बातों से कुछ गड़बड़ लगा, तब उन्होंने आगे पुलिस का सहारा लेना बहुत ही ज़रूरी समझा। 16 मार्च 2023 मुंबई के काला चौकी पुलिस थाने में सुरेश पौरवाल अपने बेटे के साथ पहुंचकर ये कहते हुए रिपोर्ट लिखवाई कि उसकी बहन वीना जैन, जिसकी उम्र तिरपन साल है, उससे उनकी बात पिछले कई महीनों से नहीं हो पा रही है। हालाँकि आखिरी बार 2022 के नवंबर के महीनों में हो पाई थी, जिसके बाद से अब तक उनका कुछ भी पता नहीं चल पाया। इतना ही नहीं, सुरेश ने रिम्पल के उस बिहेवियर को लेकर भी पुलिस वालों को बात बताई और कहा कि मुझे अपनी भांजी पर ही शक हो रहा है। और आखिरी बार जब मेरा बेटा भी अपनी बुआ का हाल जानने के लिए उनके घर पे गया था तो रिम्पल ने अपने भाई को भी घर के अंदर नहीं जाने दिया। अब इतनी सारी बातें आगे की कार्रवाई करने के लिए काफ़ी था, इसीलिए अब बिना देरी किए उसी दिन पुलिस के साथ उसके मामा भी रिम्पल के दरवाजे पर दस्तक देते हैं। दरवाजा रिम्पल ने खोला और पुलिस को उसके दरवाजे पर आने का कारण पूछा, लेकिन उसके जवाब में पुलिस ने ही सवाल किया कि तुम्हारी माँ वीना जैन कहाँ है। और फिर यहाँ पर भी इधर-उधर की वो बातें करने लगी, पुलिस को भी इधर-उधर की कहानियाँ सुनाने लगी। लेकिन अब उसका नाटक नहीं चलने वाला था, क्योंकि पुलिस अब जैसे ही उसके घर के अंदर एंटर करती है तो घर के अंदर का जो नजारा होता है वो बहुत ही भयानक और बदबूदार होता है। आपको ये जानकर बहुत हैरानी होगी कि घर का दृश्य कुछ ऐसा था जैसे कि मानो उस घर में कई महीनों से कोई रहने वाला हो ही ना। अब घर की हालत बुरी होने के साथ घर में अजीब सी बदबू भी फैली हुई थी, जो कि पुलिस वालों के सामने वैसे सवाल खड़े कर रही थी, जो कि अक्सर हमें आए दिन ऐसी घटनाएं देखने को मिलती ही रहती है। इस पर पुलिस वालों ने रिम्पल से सवाल भी किया कि ये सब क्या है और ये किस तरह की गंदी बदबू आ रही है। इस पर रिम्पल ने कोई जवाब नहीं दिया, वो चुपचाप वहां पर खड़ी रही। फिर पुलिस वालों ने पूरे घर की अच्छे से छानबीन करना शुरू किया। तो उसी छानबीन के दौरान जब एक कबर्ड को खोल करके देखा गया तो उसमें से बहुत ही तेज गंदा बदबू का भभका सामने आता है और वहां से एक पॉलिथीन बरामद होती है और उस पॉलिथीन में एक महिला का यहां से ऊपर का हिस्सा मौजूद होता है, यानी कि सर और बाकी का हिस्सा जो कि 80% डीकंपोज हो चुका था। इतना ही नहीं, आगे की छानबीन में किचन के अंदर जो इस तरह की आटा दाल रखने के लिए स्टील की टंकी का इस्तेमाल किया जाता है, उसके अंदर से बाकी के अवशेष मिले, यानी कि सर, हाथ, पैर और हर एक हिस्सा अलग-अलग पाया गया। पर अभी तक उसकी पुष्टि नहीं हो पा रही थी कि वो महिला वीना जैन ही है या फिर कोई और। पर संदेह तो वही था, जो कि फॉरेंसिक जांच के दौरान वो संदेह पूरा भी हो जाता है। पर अब सवाल ये था कि आखिरकार एक बेटी ने अपनी उस मां को, जिस मां ने पिता के ना होते हुए भी दूसरी शादी ना करके अपना सारा जीवन अपनी उस बेटी को पाल पोस कर बड़ा करने में बिता दिया, तो फिर उसी मां को उस बेटी ने उस अंजाम तक क्यों पहुंचाया? हालांकि इसके पीछे की जो कहानी है वो बहुत ही अजीब है, जिसे जानकर आप भी थोड़ा कंफ्यूज हो जाओगे कि रिम्पल जैन द्वारा बताई गई कहानी असल में सच है या फिर झूठ। तो रिम्पल ने जो कहानी बताई वो कुछ इस तरह की थी कि वो शुरुआती दिनों से ही अपनी माँ से भले ही परेशान रहती थी कि जब आसपास के लोगों को पता चला कि उसकी माँ एचआईवी पॉजिटिव है तो लोग रिम्पल को एचआईवी पॉजिटिव की बेटी के नाम से जानने लगे, जो कि ये बात रिम्पल को बहुत बुरी लगती थी। इतना ही नहीं, उसकी माँ की बढ़ती हुई बीमारी के साथ-साथ उसकी माँ अपने आप को संभालने में भी असमर्थ होने लगी, तो वो उससे भी और ज्यादा परेशान रहने लगी, क्योंकि अब उसे अपनी माँ की बहुत ही अच्छे से देखभाल करनी होती थी। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि इन सब से परेशान होकर मैंने ही उन्हें मारा हो, क्योंकि असल में हुआ ये था कि 2022 27 दिसंबर को मेरी माँ एक मंजिला सीढ़ियों से नीचे गिर गई, जिसके चलते उन्हें काफी गंभीर चोटें लगी, जिसे देखकर मैं फिलहाल बहुत घबरा गई थी। हालांकि मैं अपने बॉयफ्रेंड की मदद से अपनी माँ को बिस्तर पे आराम करने के लिए लिटाया और उन्हें दवाई भी दी, पर अगले ही कुछ घंटों बाद मुझे पता चला कि उनकी सांसें तो थम चुकी हैं। और ये देखकर मेरे अंदर एक और डर ये बैठ गया कि अगर ये बात लोगों को पता चली तो मुझे ही इसका दोषी माना जाएगा, क्योंकि जैसा कि सभी लोगों को पता ही था कि उनकी यानी कि माँ और बेटी के बीच में आए दिन झड़प होती ही रहती थी, और इसी डर की वजह से मैंने इस सच्चाई को छुपाना ही जरूरी समझा और इस सच्चाई को छुपाने के लिए मैं सबसे पहले मार्केट गई और मैंने एक मार्बल पत्थर काटने वाली मशीन खरीदने के साथ चाकू, कुछ पॉलिथीन और सैकड़ों रूम स्प्रे की बोतलें भी खरीदी, क्योंकि मैं अच्छे से जानती थी कि मुझे इसकी जरूरत पड़ सकती है। और फिर घर आकर 27 दिसंबर से लेकर अगले चार दिनों तक लगातार मैं उसे बैठकर छोटे-छोटे भागों में बांटती रही। हालांकि इसी दौरान वो मार्बल पत्थर काटने वाली मशीन खराब हो गया था, तो मुझे दोबारा से दूसरी मशीन भी लानी पड़ी और उन सभी टुकड़ों को उन पॉलिथीन में डालकर यहाँ वहाँ घर में रखती चली गई ताकि बारी-बारी से मैं उसे फेंक सकूं, पर ऐसा नहीं कर सकी क्योंकि वो एक बहुत ही चहल-पहल वाला इलाका था, कोई ना कोई उसे देख ही लेता, चाहे दिन हो या रात। इसीलिए दिन बीतते चले गए और महीनों बीत गए, पर वो उसका ठिकाना नहीं लगा पाई और जनवरी से लेकर 16 मार्च तक वो उन टुकड़ों के साथ अकेली घर में रहती रही। पर अभी तक पुलिस वालों को ये सिर्फ एक मनगढ़ंत कहानी लग रही थी कि वो खुद को बचाने के लिए ऐसी कहानी बयान कर रही है। लेकिन जब उसकी पोस्टमार्टम की रिपोर्ट निकल कर आती है तो उसे कुछ ऐसा खुलासा होता है जिससे कि ये कहानी एक पहेली बनकर रह जाती है जो कि पुलिस वाले सुलझा ही नहीं पाते, क्योंकि मैंने जहां तक रिसर्च की है उस रिसर्च में तो यहीं तक की जानकारी सामने आई है कि पोस्टमार्टम की रिपोर्ट तो ये बता रहे थे कि उसकी मां की गर्दन पर कुछ ऐसे निशान पाए गए, साथ में पसलियों के ऊपर काफी सारे बोन फ्रैक्चर पाए गए, जिससे कुछ ऐसा सिनारियो क्रिएट होता है कि छाती पर बैठकर उसका गला दबाया गया हो और साथ में उसके सर पर भी काफी गहरे चोट के निशान देखने को मिले थे। अब ये पोस्टमार्टम की रिपोर्ट पूरी कहानी को क्लियर नहीं कर पा रहे थे, क्योंकि जैसा कि रिम्पल ने बताया था कि उसकी मां सीढ़ियों से गिर गई थी, तो हो सकता है कि सीढ़ियों से गिरने की वजह से ही उसके सर पे गहरी चोट लगी हो और जो बाकी के निशान और जो बोन फ्रैक्चर आए थे वो उसको अलग-अलग भागों में जब बांट रही थी उसकी वजह से हुए हों। इसीलिए अब ये कहानी यहीं पर उलझ कर रह जाती है कि आखिरकार इसके पीछे की असल सच्चाई क्या है। अब ना तो कोई मौजूदा गवाह था और ना ही उसके खिलाफ कोई ठोस सबूत और ना ही पुलिस के छानबीन में कुछ खास हाथ ऐसा लग पाया और ना ही रिम्पल ने खुद से कबूल किया। वो इसी कहानी को बार बार दोहराती रही। बाकी इस केस को लेकर के यहीं तक की जानकारी सामने आई जहां तक मैंने रिसर्च की है। अब आपको क्या लगता है कि रिम्पल ने जो कहानी सुनाई है वो असल में असल कहानी है या फिर झूठ? ये सवाल मैं आपके ऊपर छोड़ता हूं। बाकी अगर आपको आगे का इसका फाइनल जजमेंट का कोई भी आर्टिकल मिलता है या फिर आपको कहीं से पता चलता है तो प्लीज कमेंट में बता देना। और हाँ, इस केस से याद आया, काफी समय पहले मैंने ये वाला केस कवर किया था जहां पर कुछ ऐसा ही सिनारियो देखने को मिलता है, लेकिन हाँ यहाँ पे रिश्ता अलग था लेकिन कांड वही था, जो कि आप इस पे क्लिक करके देख सकते हैं।